गाजा स्वास्ते मंद्राले के मुताबिक 7 अक्टूबर से गाजा और इस्राइल के बीच शुरू हुई जंग में अब तक 9700 से ज्यादा फिलिस्तानी मारे गए हैं और इनमें 4800 बच्चे भी शामिल है गौर करे कि युद के दोरान अक्सर इसराइल सरकार और इसराइल के समर्थक बार बार गाजा में हुई मौत को लेकर सवाल उठाते रहे हैं वहीं अमेरीकी प्रेसिडेंट जो बाइडन ने प्रेस कॉन्फरेंस में कहा था कि फिलिस्तिन द्वारा बताई गई मरने वालों की संख्या पर भरोसा नहीं किया जा सकता इसके बाद गाजा स्वास्ते मंत्राले ने दोसो बारा पन्नो का ये डॉक्यूमेंट शेर किया था जिसमें मरने वाले 6747 लोगों की जानकारी है इन सब के बीच इसराइल समर्थक ये क्लिप शेर करते हुए दावा कर रहे है कि गाजा के इस मुर्दे ने अपना सिर हिलाया है इसराइल की ओफिशल ट्विटर हैंडल ने सीनेन की ये क्लिप ट्वीट करते हुए यही दावा किया इसे 40 लग से ज्यादा व्यूज मिले थे हलाकि बाद में इस ट्वीट को डिलेट कर दिया गया अमेरीका में इसराइल के दुतावास ने भी ये क्लिप ऐसे ही दावे के साथ ट्वीट की कई बार फिलिस्थीन विरोथी गलत जानकारिया शेर करने वाले इसराइली एक्टिविस्ट यूसुफ हद्दाज समेत कई यूजर्स ने ये वीडियो फिलिस्थीन को टार्गेट करते हुए शेर किया ऐसे में पीछे न रहते हुए भारतियर राइट विंग सोशल वीडिया अकाउंट्स ने भी ये वीडियो ऐसे ही दावों के साथ शेर किया हाला कि इस क्लिप की सच्चा है क्या है हम आपको बताते हैं आगे इस वीडियो में सबसे पहले तो हमने वाइरल वीडियो में CNN के साथ साथ इस्राइली न्यूज आउटलेट N12 का लोगो भी देखा वाइरल वीडियो में कथे तुरूप से शव को हिलते हुए दिखाने के लिए उसे लाल रंग के सरकल से हाइलाइट किया गया है हमने CNN की ओरिजिनल रिपोर्ट ढूंडी हमने देखा कि इस रिपोर्ट में रेड सरकल से शव को हाइलाइट नहीं किया गया था ध्यान से ये फुटेज देखने पर हमने पाया कि नीली टीशिट पहना ये शक्स जब शव का कफन खोलता है तब उसके सिर के पास की गाट भी खुल जाती है और ऐसा लगता है कि ये शव हिल रहा है औल्ट न्यूस को पता चला कि ये फुटेज फिलिस्तिनी पत्रकार हसन एसले ये ने 28 अक्टूबर को रिकॉर्ड की थी हमने उनसे कॉंटेक्ट किया हसन ने शव के हिलने या फिर फरजी शव के दावो को खारिज किया और हमें असली फुटेज बेजा उन्होंने बताया क वीडियो में दिख रही मैला अपने बेटे की मौत का शोक मना रही थी ये वीडियो देखने पर ये बात साफ हो जाती है कि नीली टीशट पहना ये व्यक्ति जब लाश का चहरा दिखाने के लिए कफन का एक हिस्सा हिलाता है तब उसके ऊपर लगी गाठ हिल जाती है यानि लाश अपने आप नहीं हिल रही थी हसन ने हमें मौके की ये कुछ तस्वीरे भी भेजी इन्में से स्क्रीन पर दिख रही इस तस्वीर में ये बौड है हलाकि इस पर क्या लिखा है ये ठीक से समझ नहीं आ रहा इसलिए आल्ट न्यूज ने आनलाइन इससे मिलती जुलती कुछ तस्वीरे ढूंडी हमें ये एक और तस्वीर मिली जिस पर अर्भी में दफन और अंतिम संसकार की फ्री सेवा के बारे में लिखा था यानि ये जगा गाजा का अलक्सा अस्पिताल है तो जैसा कि आपने देखा इस्राइली सरकार और इस्राइल के समर्थकों ने वाइरल वीडियो शेर करते हुए जूथा दावा चलाया कि कफन के नीचे वाले व्यक्ति ने अपना सिर हिलाय था साथ ही ये दावा भी किया कि फिलिस्तिनी फर्जी रूप से मौत का नाटक कर रहे हैं पहले भी और न्यूज ने ऐसे दावे खारिच किये है जैसे ये फूटेज शेर करते हुए दावा किया गया था कि ये बच्चा एक खिलोना है जबकि ये चार वर्षिय बच्चे की लाश की तस्वीर है